नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आप तमाम दर्शकों का स्वागत है। मैं हूँ दिवाकर कुमार। आज हम चर्चा करेंगे देश के आर्थिक हालात पर, जिसकी चर्चा दो दिन पहले एक पूरी रिपोर्ट केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हम सबों के सामने रखा है कि किस तरह से जो एक सवाल उठ रहे थे कि पूरा दुनिया जो है वो मंदी के कगार पे जा रहा है, लेकिन भारत में वैसी स्थिति नहीं है। इन सारे बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में दो खास मेहमान हैं। पहले हम उनका आपसे परिचय कराते हैं। अर्जुन जालान जी हैं, पूर्व चैम्बर के अध्यक्ष हैं और अभी प्रदेश अध्यक्ष हैं कैट के भी, और साथ ही साथ हमारे साथ निखिल टिकमानी हैं जो रियल सेक्टर के जाने माने नाम है यहाँ पर। तो उन दोनों से हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से जो ये मायने हैं, जो कुछ रिफॉर्म्स को लेकर ऐलान किया गया है वित्त मंत्री की ओर से, उसके क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं आने वाले दिनों में, शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में। इन सारे बिंदुओं पर हम दोनों एक्सपर्ट से चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल सबसे पहले इस रिपोर्ट के जरिए समझने की कोशिश करते हैं कि वित्त मंत्री ने जो ऐलान किया है उसमें क्या कुछ खास है।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, दुनिया भर के देशों की तुलना में भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूत। चीन और अमेरिका के बीच ट्रेड वार का कुछ असर भारत पर भी। भारत की विकास दर वैश्विक अर्थव्यवस्था या किसी अन्य बड़ी अर्थव्यवस्था से कहीं ज्यादा बेहतर।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देश के लोगों को अर्थव्यवस्था पर भरोसा दिलाया। वित्त मंत्री ने भारतीय अर्थव्यवस्था के ताजा हालात पर सरकार के कदमों की जानकारी दी और कहा कि दुनिया भर के देशों की तुलना में भारतीय अर्थव्यवस्था बेहतर हालात में है। उन्होंने आगे कहा कि बेहतर हालात में होने के बावजूद हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि चीन और अमेरिका के बीच ट्रेड वॉर का कुछ असर भारत पर भी देखा जा रहा है, लेकिन सरकार सब तरह से इकोनॉमी को संभालने की दिशा में आगे बढ़ रही है।
We are still the economy which is growing higher than most other economies, be they advanced, be they emerging. And therefore, we are doing everything in order that we respond to wealth creators, respond to the economy, and make sure every specific, uh, challenge that is being faced by industry is addressed by us.
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि कैपिटल गेन्स पर सरचार्ज वापस लिया जाएगा। सरकार के इस कदम के बाद माना जा सकता है कि इससे शेयर बाजार में निवेश करने वाले निवेशकों को काफी फायदा होगा।
The enhanced surcharge on FPI goes, in simple words. In other words, the pre-budget position is restored. Surcharge on domestic investors too in the equity market goes. Pre-budget position is restored.
वित्त मंत्री ने तमाम कर सुधारों का ऐलान किया और कहा कि कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व यानी सीएसआर नियमों के उल्लंघन को दीवानी मामलों की तरह देखा जाएगा, इसे आपराधिक मामलों की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा।
There is no intention of the government to go on the prosecution route. CSR will only be treated as a civil matter and not at all as a, um, criminal matter.
वित्त मंत्री ने ऑटो सेक्टर को मजबूती देने के लिए तमाम कदमों का ऐलान किया। इसके तहत वाहन खरीद बढ़ाने के लिए सरकार कई योजनाओं पर काम कर रही है।
Any vehicle acquired from now till March of 2020 will benefit from an additional 15% depreciation, so taking it to a total of 30% depreciation on all of them.
सरकार ने बैंकों के लिए भी कई कदमों का ऐलान किया। निर्मला सीतारमण ने कहा कि सरकारी बैंकों को सत्तर हज़ार करोड़ रुपए दिए जाएँगे। ऐसे में बैंकों के लिए नए कर्ज देने में कोई परेशानी नहीं होगी।
Additional credit expansion through public sector banks. Upfront, we are releasing the 70,000 crores and additional lending and liquidity to the tune of 5 lakh crores can be made available by providing this upfront capital for the PSBs. We are very clear that this will benefit all the corporates, retail borrowers, MSMEs and small traders as well.
वित्त मंत्री ने कहा कि बैंकों ने ब्याज दर में कटौती का फ़ायदा ग्राहकों को एमसीएलआर के ज़रिए देने का फैसला किया है। इससे ब्याज दरों में की गई कटौती का लाभ सीधे ग्राहकों तक पहुंचेगा और उनकी ईएमआई कम होगी। ज़ाहिर है सरकार के तमाम कदमों से न केवल अर्थव्यवस्था को फ़ायदा होगा, बल्कि आम आदमी को भी राहत मिलेगी।
उसी का ध्यान रखते हुए कल का मैं मैं भी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा था, उसमें कितना फैसिलिटी दिया हुआ उसको, उसके साथ में रिकवरी होगी। हम लोग का ऑटो सेक्टर का भी और दूसरा भी इश्यूज है उसका, वो भी हम लोग का देख रहे हैं जल्दी उस क्लियर होगा, उस कारण से हम लोगों का क्लियर होगी। उसके साथ साथ में हम लोग ये भी करना पड़ेगा यहाँ का ऑटो कॉम्पोनेंट कितना इंडस्ट्री है उनका थोड़ा सा एक्सपोर्ट मार्केट का भी देखना पड़ेगा हम लोग का। केवल हम लोग बाहर का मार्केट तीन चार मार्केट का देखना होगा। कोई भी प्रोड्यूस करेंगे हम लोग किसी एक कस्टमर का डिपेंडेंट नहीं रहना, मतलब वो छोटा उद्योग भी हुआ बड़ा उद्योग भी हुआ, हम लोग का मल्टी मार्केट मल्टी कस्टमर का हम लोग फोकस करना होगा। वो आदित्यपुर के लिए एक बेनिफिट वो आएगी, कारण है यहाँ पर भी बहुत इंडस्ट्री है वो मल्टी कस्टमर का सर्विस करता है, मल्टी प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर देता है उनको, उनके लिए ये सब में दिक्कत नहीं आ रही है। केवल सिंगल कस्टमर के साथ में किसका टाई अप है उनका थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, वो बड़ा उनका भी दिक्कत आ रही है, इसलिए इनका भी दिक्कत आ रही है। आपका मल्टी कस्टमर है उनका तो दिक्कत नहीं आ रही, इसलिए उसका हम लोग आगे प्लान करेंगे। उसके साथ में ऑटो क्लस्टर में भी काम कर रही है उनको, उनका अपने भी बंधन कर रहा है कैसा करना कैसे नहीं उस वाला है।
डेढ़ घंटे से भी ज़्यादा चले इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए वित्त मंत्री ने एक तरह से हम कह सकते हैं कि देश के आर्थिक हालात पर पूरा ब्लूप्रिंट जारी किया और क्या-क्या रिफॉर्म आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं ताकि देश की जो आर्थिक स्थिति है वो और मजबूती के साथ हम लोगों के सामने आए। तो इस लिहाज से कई इनिशिएटिव्स भी लिए गए हैं और कुछ जो पुराने कदम उठाए गए थे उसका क्या इम्पैक्ट हुआ, इन सारे बिंदुओं पर उन्होंने बात किया। और एक जो कहा जा रहा है कि पूरे देश और दुनिया में इकोनॉमिक स्लो डाउन की स्थिति है, उस पर भी उन्होंने खुलकर बोला कि भारत में ऐसी कोई स्थिति नहीं है। उन्होंने हालाँकि कहा कि दुनिया के दूसरे देशों में जो स्थिति है उससे इंडिया की स्थिति बेहतर है। क्या जलान जी?
नहीं, एकदम सही है दिवाकर दिवाकर जी कि हमारे देश की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है और दुनिया में जो उपभोग की नीति के कारण अपनी स्थिति बनाई है दुनिया के दूसरे लोगों ने, वहाँ हमारे देश की जनता ने संयम बरतते हुए और अपने आर्थिक मजबूती को बना करके रखा है। और जो सीतारमन जी ने, वित्त मंत्री सीतारमन जी ने जो घोषणाएँ की हैं, उससे सुधार अवश्य आएगा। परंतु कहना, समझने की ये बात है कि थोड़ा उपभोग की जो प्रवृत्ति है हमारे देश में, जो बहुत बहुत जो हाँ माने कर्ज लेकर के जो उपभोग की प्रवृत्ति बढ़ रही है, उस पर भी थोड़ा अंकुश लगाने की आवश्यकता समझ में आती है, जिसके लिए भी आने वाले समय में शायद आपको देखने को मिलेगा कि उस पर भी कोई ना कोई बात सामने निर्णय आएगी।
जो बढ़ रही है, हम कहे कि जो बढ़ रही जी हाँ। ठीक है हम्म। निर्णय हो हम्म जी।
ले दे करके जैसी स्थितियाँ हैं, जो हल्ला देश के अंदर में मंदी मंदी का बना रखा है, तो आप देखेंगे कि दो चार सेक्टर्स को छोड़ करके किसी ने हल्ला इस तरह का नहीं मचा रखा है, जिसमें प्रमुखता से ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है और एक रियल इस्टेट है।
बना के हम्म। रियल सेक्टर को रियल एस्टेट को भी कहा जा रहा है। हम्म।
अब रियल इस्टेट के लिए इसलिए है कि रियल इस्टेट के अंदर में सरकार के पास ज़मीन से लेकर के जब मकान बनता है और उपभोक्ता जब उसको ख़रीदता है, तो मैंने जितनी गणना की है उसके हिसाब से करीबन 60 से पैंसठ परसेंट टोटल दिए गए रकम का 60 से पैंसठ परसेंट सरकारी और राजस्व में चला जाता है।
जी।
उसके कारण मकान महँगे हो गए, उस कारण से उसकी बिक्री रुक गई। तो अगर सरकार उस दृष्टिकोण से देखे कि ज़मीनों के रजिस्ट्रेशन में, फिर उसके नक्शे पास कराने में, तरह तरह के सेस देने में, और फिर जीएसटी है, फिर दूसरी प्रोविजंस हैं, तो सरकार को टोटल असेसमेंट करना होगा कि वो 60 से पैंसठ परसेंट का खर्च जो है सरकारी राजस्व है, उसमें कमी कैसे आए जिससे कि मकान सस्ते हो सके, और सस्ते हों तो वो फिर रिफॉर्म में मतलब उसकी बिक्री बढ़ सकेगी।
पैसे जी। हम्म। सके आए। हम्म। सके।
ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ की जहाँ तक बात है, अभी देश के अंदर में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ में गुणवत्ता का एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है, और दूसरा है स्टेटस सिंबल का, कि आज कोई भी व्यक्ति जो एक साल गाड़ी चला करके गाड़ी चेंज करना चाहता है तो वो नए मॉडल नए फीचर्स चाहता है।
सिंबल। नहीं जी। हम्म।
आपकी जानकारी में होगा कि अभी एक महीने पहले विदेशी कंपनी एमजी ने अपनी कारें यहाँ लॉन्च की और चार दिन के अंदर उसकी सारी कारें जो है एक साल के प्रोडक्शन की बुक हो गई।
ठीक है हम्म। वो सब बुक हो गई हम्म।
वही हाल कोरिया की एक कंपनी का किया कार का है कि किया कार का भी इंट्रोड्यूस होते ही जो है उसने तीस से चालीस हज़ार कारें बेच ली। तो ऐसा नहीं है कि कारें नहीं बिक रही हैं या जनता नहीं खरीद रही है, परंतु जनता को नया चाहिए।
चाहिए।
इन
इसीलिए ना शायद जो विदेश में या हम कह सकते हैं अमेरिका है चीन है जापान है जर्मनी है सारे लोगों को लग रहा है कि सब जगह मंदी की स्थिति है लेकिन इंडिया में नहीं है इसलिए लोग इंडिया की तरफ़ कह सकते हैं कि उनका व्यापार बढ़ा भी है आने वाले दिनों में।
खूब बढ़ा है, खूब व्यापार बढ़ा है, इसमें दो राय नहीं है, खूब व्यापार बढ़ा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और मैं कहना चाहूँगा कि ये परिवर्तन का दौर चल रहा है और विदेशी पूंजीपति कंपनियाँ जो हैं वो हमको उपभोगवाद का देश बनाना चाहती हैं और हम थोड़ा संयम रखते हुए अगर भारतीय संस्कृति या जीवन का पालन करें तो हम पर ये मंदी का प्रभाव कभी पड़ने वाला नहीं है।
हाँ। हाँ। मंदी का प्रभाव कभी नहीं पड़ेगा अर्जुन जी और हम आपसे जानेंगे। रियल सेक्टर की क्या स्थिति जो उन्होंने एक दो तीन रिफॉर्म जो एक मेजर अनाउंसमेंट है कि हम इस सेक्टर के लिए जो पूंजी लगाने वाले लोग हैं उनके लिए करीब तीस हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है बैंकों में और दूसरे और भी कई चीज़ों का अनाउंसमेंट है।
जी। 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 जी।
क्या लगता है निखिल क्या इससे?
जो पिछले साल अक्टूबर के महीने में लिक्विडिटी क्रंच आई थी हमारी अर्थव्यवस्था में आईएलएफएस कांड के बाद, उससे उभरने के लिए हमारी वित्त मंत्री ने सत्तर हजार करोड़ का पूंजी निवेश बैंकों में करने का ऐलान किया है, जिसकी सख्त आवश्यकता थी। और इस सत्तर हजार करोड़ के कारण पाँच लाख करोड़ का लिक्विडिटी मार्केट में आएगा। उन्होंने ये भी दिशा, दिशा निर्देश दिया है कि एनबीएफसी, एचएफसी को जितनी लिक्विडिटी चाहिए वो उपलब्ध कराई जाए। इससे जो रियल एस्टेट सेक्टर में घरों की बिक्री थोड़ी कम हुई है, तो जैसे ही पब्लिक सेक्टर बैंक फाइनेंस करेंगे, एनबीएफसी फाइनेंस करेगी, तो उसमें भी जो मंदी है उससे उभरने के लिए हमें सहायता मिलेगी और बाजार में फिर से रौनक आएगी। और साथ ही साथ उन्होंने ब्याज दर भी घटाने का ऐलान किया है कि ऐसे तो पिछले नौ महीनों में चार ट्रांचेज में 1.1 परसेंट रेपो रेट आरबीआई ने घटाया, जो कि हमारा कई वर्षों से मांग था, लेकिन प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री ने इसे सुना और हम 1.1 परसेंट घटाया, लेकिन वो अभी तक बैंकों ने हमें आ, नहीं मिल रहा था।
घटा है। था। सुविधा उसका फ़ायदा नहीं मिलता था। तो इसीलिए एक चीज़ और उन्होंने उसमें अनाउंसमेंट में ये चीज़ जोड़ा है कि अब जब भी रेपो रेट का मूल्यांकन होगा तो उसी के साथ जस्ट आपके हाँ लिंक किया जाएगा।
इसी के लिए वही उसको लिंक कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ा ऐलान है और बहुत अच्छा ऐलान है, जिसका हम बहुत प्रशंसा करते हैं कि अब रेपो रेट से अगर हमारा इंटरेस्ट रेट लिंक रहेगा तो हम इंटरनेशनल बाजार में जो इंटरेस्ट रेट कम है,
हाँ हाँ हाँ।
प्रधानमंत्री
प्रधानमंत्री की सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि उन्होंने इन्फ्ले, इन्फ्लेशन को कंट्रोल में रखा है।
तो रखा है।
तीन से चार परसेंट के बीच में जो कि आज तक के इतिहास में नहीं हुआ था। लेकिन इंटरेस्ट रेट कम नहीं हुआ। लेकिन अब ये रिपो रेट जैसे जैसे घट रहा है और अगर हमारा इंटरेस्ट रेट उससे लिंक रहेगा तो हमें बहुत बेनिफिट होगी बिज़नेस हर तरह के व्यापार में इसका बेनिफिट हमें मिलेगा।
मिलेगा। अच्छा अर्जुन जी, एक चीज़ और कहा जा रहा है कि जैसे वैश्विक जो जीडीपी है वो लगभग तीन परसेंट का आकलन था कि अभी अगले दो सालों के लिए वो तीन परसेंट के आसपास में चलेगा, लेकिन अभी जो अब खबरें वहाँ से आ रही हैं कि नहीं वो और भी गिर सकता है, लेकिन इंडिया अपना जीडीपी ऑलमोस्ट मेंटेन कर रहा है और उसमें point two percent point three percent का इंक्रीमेंट ही है, तो उस लिहाज से कैसे इसको आप देखते हैं?
देखिए, पहले तो मैं क्षमा चाहूँगा आपसे दिवाकर जी कि जीडीपी और जीडीपी के गणना के तरीके को मैंने खूब समझने की कोशिश की और मुझको तो आज तक उसको तरीके समझ में आए नहीं, परंतु ले दे करके ये ज़रूर है कि हमारे देश में अब संभावनाओं के दरवाजे खुले हैं और इसमें बहुत बहुत कुछ हमारा देश कर सकता है और कर रहा है।
हाँ। हाँ। कोई हाँ। तो हाँ। चले हम्म। देश कर सकते
कहाँ सुना आपके कि हम चाँद में उतरने की तैयारी कर रहे हैं, हम उतरने की तैयारी कर रहे हैं, उतर रहे हैं।
तैयारी कर रहे हैं हाँ कर रहे हैं हम्म।
तो इस प्रकार से माने बहुत सारे निर्णय जो सत्तर सालों में ढूल मूल नहीं लिए गए वो लिए जा रहे हैं।
जी जी जी
तो संभावना के द्वार खुल रहे हैं और बहुत कुछ हो रहा है देश के अंदर में। परंतु ये है कि अब देश के जो भी निर्माता हैं उन लोगों को ये ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई अब देश गुणी चीज़ चाहता है, वो अपनी भी तौर तरीके में जब तक परिवर्तन नहीं लाएँगे तो हमारे देश का जीडीपी जो है वो विदेशों को चला जाएगा।
चल नहीं हम्म। चल हाँ।
अगर जी <laughs> पैसा देश के अंदर ही रखना है।
तो इसीलिए ना सरकार का एक फोकस है मेड इन इंडिया, ज़्यादातर चीज़ों पर मेक इन इंडिया पर भी कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा फोकस है, तो उसका आप लोगों के कारोबार हाँ।
भाई, make in make in India के साथ उसमें जोड़ना पड़ेगा ना, make in make in India quality product, make in India product better than the imports.
हाँ। quality हाँ। Imports हम्म।
जो इम्पोर्टर इंपोर्ट्स होकर के माल आ रहा है उससे बेहतर क्वालिटी हो, उससे बेहतर मैनेजमेंट हो, उससे बेहतर सारी चीज़ों का को व्यवस्थित किया जाए।
अच्छा हम्म। हम्म।
अभी स्टार्टअप के अंदर में भी देखा जा रहा है कि स्टार्टअप के अंदर में पैसा तो बहुत लगवाया लोगों ने, परंतु अब अनुभव की कमी के कारण कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं नुस्ख आ रहा है।
हम्म। अच्छा
हम बनिया जाति के लोग हैं, हम लोग तो एक बात सिंपल जानते हैं कि रुपया बढ़ना चाहिए, रुपया घटना नहीं चाहिए।
हाँ। चाहिए।
और जो भी आप जीवन व्यापन करें तो अपने आय आय से करें।
लिविंग स्टैंडर्ड के यस करें हम्म।
कर्ज लेकर के, माने हमारे दादाजी तो कर्ज की गाड़ी में बैठा नहीं करते थे, अब तो गाड़ियाँ बिना कर्ज के आती नहीं है घरों में।
हम्म। नहीं है।
या आप देखेंगे, इसका उदाहरण देता हूँ मैं कि जो उपभोगवाद का, कि अब ये हमारी विमान कंपनियाँ दो दो बैठ गई, एक बैठने को और तैयार है।
हम्म। हम्म।
एयर इंडिया की भी स्थिति अच्छी नहीं है, जेट भी बैठ गए। क्यों बैठ गए?
क्यों बैठ गए? कि एक गलत गला काट प्रतियोगिता के कारण इन लोगों ने देश के अंदर में भारी नुकसान दिया। जहाँ आप देश के अंदर में व्यक्तियों का पर कैपिटा इनकम बढ़वाना चाहते हैं, व्यापारियों की इनकम बढ़ाना चाहते हैं, इंडस्ट्री की इनकम बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि कोई इंडस्ट्री, कोई व्यवसायी, कोई व्यक्ति नुकसान की तरफ नहीं जाए।
नहीं, इसीलिए उन्होंने एक रेगुलेशन की बात अभी किया है उन्होंने, इसीलिए रेगुलेशन के हाँ अभी रेगुलेशन का बहुत बड़ा फोकस था उस दिन।
हाँ, वही बात मैं याद दिला रहा हूँ आपको। यस
निर्मला सीतारमण के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था उसमें उन्होंने हर चीज़ों में उन्होंने बोला कि हर चीज़ के लिए एक गाइडलाइंस रहेंगे, चाहे अगर बैंक से कोई लोन लेता है तो उसका किस तरह से रिकवरी होना
यस हाँ हाँ
जी।
चाहिए, किस तरह की चीज़ें आनी चाहिए।
उन्होंने दो और भी महत्वपूर्ण ऐलान किए कि जो एमएसएमई सेक्टर है उसमें जो आ, लोन के कारण जिनको समस्या हो रही है उनके लिए वन टाइम सेटलमेंट का भी प्रावधान उन्होंने करने का ऐलान किया है।
हाँ हाँ अच्छा, हाँ कर प्रावधान ऐलान किया, हाँ
साथ ही साथ जैसे उन्होंने कहा स्टार्टअप, तो स्टार्टअप में एक एंजल टैक्स बहुत बड़ा इशू था
हाँ। अच्छा।
उसको भी
जिसके कारण तीन चार साल से लोग परेशान थे। जो नई स्टार्टअप कंपनियां जो हजारों लाखों लोगों को नौकरियां देती हैं उनके ऊपर एंजल टैक्स के कारण एक तलवार लटकी हुई थी, उसको भी उन्होंने ख़त्म करने का काम किया है, जिससे कि बेंगलोर, पूना
हम्म।
बहुत बड़ा प्रभाव,
उस समय जॉब जो जनरेट करते हैं, रांची में भी कई स्टार्टअप कंपनियां हैं, उनको भी बहुत उससे फ़ायदा मिलेगा।
ना हम्म। हम्म।
तो ये बहुत बड़ा ऐलान है।
ये
और आ,
हाँ चल आएगा।
इससे सुधार आएगा, इससे बहुत बड़ा सुधार आएगा, इसमें दो राय नहीं है, बहुत बड़ा सुधार आएगा।
हाँ। हम्म।
देखिए सीतारमन मैडम जी जो हैं बहुत सक्षम रक्षा मंत्री थी, तब भी बहुत सक्षमता से उन्होंने अपना दायित्व निर्वाह था और वित्त मंत्री के रूप में आई हैं।
हम्म। पक्ष हाँ रखा जी।
शुरू में तो हम लोगों को लगता था कि भाई क्या अनुभव है, नहीं है, कैसे करेंगी, परंतु हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष और हमारे महामंत्री इनसे जब मुलाकात किए और जब हम लोगों को आके खबर लगी कि बहुत क्लियर कट कंसेप्ट है इनका, और अभी तो ये शुरुआत है मैं समझता हूँ इनके वित्त मंत्री काल का, मुश्किल से चार महीने हुए होंगे, तीन महीने हुए होंगे, तो आपको आपको सुधार के बहुत से कार्यक्रम दिखाई देंगे।
नहीं। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। चलो। हम्म।
अभी हम लोग जो महसूस करते हैं देश के अंदर में कि ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में
जब
जी
थोड़ी जटिलता है,
हम्म।
जी
ये संवाद आते हैं केंद्र से कि इसके ऊपर भी आपको बहुत जल्द शीघ्र जो है एक अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस
हम्म।
अलग एक पैकेज
होगा।
सुनने को पैकेज मिलेगा।
अनाउंस
हम्म।
तो हम हमारे देश में हमारी जनता को मंदी के भय से नहीं डरना चाहिए। हमारे देश में कहीं कोई मंदी नहीं है।
नहीं है। नहीं, उसमें एक चीज़ उन्होंने और एक चीज़ उन्होंने बोला कि जैसे देखिए इंडिया का जो आप हमेशा यहाँ की कल्चर की बात आप करते हैं, चीज़ों को बिजनेस को कल्चर के साथ जोड़ के, तो उन्होंने एक अच्छा पॉइंट बोला
हाँ जी, जोड़ना होगा।
जी
कि देखिए इंडिया में क्या है कि ऑलमोस्ट सालों भर फेस्टिवल का सीजन चलता रहता है, तो जो उपभोग की हम लोग संस्कृति बोलते हैं, तो फेस्टिवल के नाम से जो छोटे मोटे कारोबारी है, बड़े कारोबार, तो वो पैसे का जो एक चक्र है वो चलता रहता है।
जी ऑटोमेटिक, तो उस उसके उसके इस बिंदु पर भी उन्होंने एक बहुत अच्छा
क्या? हाँ।
हाँ।
जो अभी आप सुनते होंगे कि सरकारी पेमेंट्स बहुत ठेकेदारों के फंसे हुए थे विभिन्न डिपार्टमेंट में, पीएसयू हो चाहे कॉन्ट्रैक्ट हो, तो उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि आने वाले तीस दिनों में पीएसयू या जो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनके जो भी पेमेंट है उसको एक हाई पावर मॉनिटरिंग कमेटी के द्वारा उसको देखा जाएगा कि सारी पेमेंट रिलीज हो।
हाँ। डिपार्टमेंट। हम्म। हम्म। देखा जाएगा।
आज के दिन ये है सिचुएशन कि काम की कमी नहीं है, लेकिन छः सात महीना से थोड़ा पेमेंट डिले होने के कारण एक चक्र जो है वो रुका
नहीं। हाँ रुक
वो रुक गया है।
रुक गया था, जो कि उन्होंने कहा है कि इस सबसे बड़ी बात सीतारमन जी की ये है कि वो रिसेप्टिव है, वो समझ रही हैं समस्याएँ क्या हैं, उसका निदान भी उन्होंने तुरंत प्रदान
रहता है। हम्म। हम्म। रास्ता भी
हाँ
रास्ता
दिखाया है उन्होंने
रास्ता दिखा है।
तो उन्होंने दिखाया है ताकि आज भी भारत जो है बड़ी इकनॉमी में फास्टेस्ट ग्रोइंग है।
दिखाया है हाँ। हम्म।
यस
चाइना से हम लोग की कंपटीशन हम लोग तुलना हमेशा करते हैं, पिछले चार क्वार्टर से हम लोग उनसे ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और आगे भी आईएमएफ का फोरकास्ट है कि आने वाले सालों में भी हम उनसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेंगे।
करते हैं। बढ़ रहा है। हम्म। हम्म।
हमें ये देखना है कि जो छोटी मोटी जटिलताएं या समस्याएं आ रही हैं उनका समय रहते निदान करना है।
चाहे हाँ हम्म। करना है।
तो ये बहुत अच्छी बात है कि जैसे कि शेयर बाज़ार पिछला आपने एक महीना में देखा होगा कि एफपीआई पे सरचार्ज लगने के कारण कुछ बाजार में मंदी आई थी, तो उसका भी उन्होंने कॉग्नि कॉग्निजेंस लिया और 1000 पॉइंट का दो दिनों में रिकवरी देखने को मिला।
हाँ। कारण हम्म। मंदी आई थी हाँ। एक रिकवरी अनाउंसमेंट के बाद तो गजब रिकवरी दिख रहा है हम्म। रिकवरी दिख रहा है हाँ।
तो ये आ, सब मंत्री के या हर गवर्नमेंट की बात नहीं है कि आप अपना कोर्स करेक्शन इमीडिएट कर सकें।
मत क्या हम्म।
तो इसके लिए हम लोग बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे हमारे वित्त मंत्री का, प्रधानमंत्री का, कि वो हमारी बातों को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं
कर सके। हाँ। हम्म समझ रहे हैं।
समझ रहे हैं।
और उन्होंने ये भी वादा किया है कि आने वाले समय में पंद्रह दिन बीस दिन में, हर दस पंद्रह दिन में हम जो जो आपकी समस्याएँ हैं उनको समझ के उसका एक सोल्यूशन भी हम करेंगे।
हम्म। चाहे हाँ। करेंगे।
करेंगे करेंगे।
मतलब सरकार की कोशिश यह है कि हर पक्ष के साथ वो इंटरेक्ट करें चीज़ों को और उनके समस्या या उनके जो भी इश्यूज हैं उनको एड्रेस करें।
जी।
तो इस हाँ।
हम महसूस करते हैं इस बात को, हम लोग महसूस करते हैं इस बात को।
हाँ।
Confederation of all India traders के जो हमारे दिल्ली में बैठे हुए पदाधिकारी हैं, वो इस बात को महसूस करते हैं।
करें। हम्म। हम्म।
और बहुत जल्दी ये जो है कि और चार पाँच छः महीने निकल जाएँगे, उसके बाद आपको लगेगा कि हाँ देश के अंदर में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और अच्छा हो जाएगा, लिविंग भी ईज हो जाएगा और समस्याएँ उनको सब जानकारी है।
हाँ। हम्म।
बस देखना ये है कि जो बातें घोषणा की गई, जो बातें नोटिफाइड की जाएं, वो धरातल पर भी उतरनी चाहिए।
उत्तर हम्म। नहीं, इसको लेकर तो एक चीज और भी जैसे कहा जा रहा है, रोजगार को लेकर एक सवाल उठते हैं कि रोजगार हर क्षेत्र में मंदी का दौर है, रोजगार भी कट रहा है, लेकिन सरकार के बहुत सारे ऐसी योजनाएँ हैं जैसे बुनियादी सुविधाओं का विस्तार है, एक रोड का नेटवर्क बनाया जाए तो उसमें लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है, चाहे फ्लैगशिप स्कीम दो भी दूसरे भी हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना हो या दूसरे तरह की जो योजना है, तो इसके जरिए कह सकते हैं कि लोगों को रोजगार और दूसरे आयाम तो खुलते ही हैं।
ये नहीं कि देखिए रोजगार के तो बहुत अवसर हैं, रोजगार के अवसर बहुत हैं, कहीं कोई रोजगार जाने वाला नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये एक अलग बात है कि मॉडर्न इंडस्ट्रीज़ के अंदर में नई तकनीक के कारण और कुछ व्यापार जगत के अंदर में नई टेक्नोलॉजीज़ के कारण जो है आदमियों के काम अब मशीनें करने लग गए।
कर हम्म। कर हम्म।
परंतु संभावनाएँ अभी भी टेक्नोलॉजी के अंदर में, चाहे तकनीक के अंदर में संभावनाएँ अटूट हैं।
हम्म।
आवश्यकता है देश के अंदर में परिश्रम करने की लहर दौड़ाने की।
दंड की हम्म।
आज आप जाइए ना सड़क पे देखिए, बच्चे हैं हमारे जो पढ़ लिख करके बच्चे हैं, उनमें एक काम करने की जो प्रेरणा होनी चाहिए वो प्रेरणा का अभाव कहीं कहीं दिखाई देता है।
हम्म। हाँ। चाहिए। हम्म।
गुजरात में आपको उस प्रेरणा का अभाव नहीं दिखाई देगा, परंतु होल यूपी और बिहार झारखंड में आपको
नहीं, इसीलिए प्रधानमंत्री जी, क्योंकि प्रधानमंत्री जी गुजरात से हैं तो वो हमेशा एक चीज का देते हैं कि आप जॉब
जी।
जॉब जॉब स्वरोजगार में आइए, स्वरोजगार में आइए आप,
खोजिए मत, जॉब देने वाले बनिए और जॉब हाँ देने वाले बनिए।
इसके लिए भी
तो हाँ
स्वरोजगार में आइए।
आ, हमारे वित्त मंत्री ने 100 लाख करोड़ की इंफ्रास्ट्रक्चर योजनाओं का भी बोला है कि आने वाले वर्षों में हम करीब 100 लाख करोड़ के योजनाओं को ज़मीन
हाँ हाँ हाँ
कहा है
पे धरातल पे लाएँगे।
धर पे उतर हाँ लाएँगे।
आपको याद होगा वाजपेयी जी के समय गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रोड
अच्छा, हाँ रोड कौन से हाँ।
चतुर्भुजी है,
और उस उस इंफ्रास्ट्रक्चर योजना के कारण 2003 में हमारी अर्थव्यवस्था इस पोजीशन में आ गई कि अगले सात साल तक एक बहुत बड़ा तेजी का दौर हमें देखने को मिला।
हम्म दमन दिखा
तो सरकार को चाहिए कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर योजनाओं को धरातल पे लाए और 100 लाख करोड़ की अगर इंफ्रास्ट्रक्चर योजना
हम्म
बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी।
बड़ी बात है।
अगर धरातल पे आने लगेगी तो हमें अगले 10, 15, 20 वर्षों तक इन चीज़ों की सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
हम्म
ये बहुत बड़ा
एक रोड मैप कह सकते हैं कि आगे वाले दिनों के
रोड मैप
हाँ हाँ
लिए तैयार किया।
जी।
नहीं, एक चीज और जो कहा जाता है अर्जुन जी कि जैसे कोई भी चीज़ है, जैसे बुनियादी सुविधाओं का विस्तार होगा तो अपने आप चीज़ें सुधरती जाएगी।
हम्म।
जैसे बुनियादी सुविधा में हम क्या जोड़ते हैं कि रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा तो आवागमन बढ़ेगा, तो आप अपने आप सारे आयाम खुलते हैं।
जी।
तो उस तरह की जो जो भी दूसरे आयाम की चीज़ें हैं, तो बिजनेस कारोबार के हिसाब से आपको क्या लगता है कि जैसे आप लोगों को डील करते हैं, जो आपके दूसरे कारोबार से जुड़े हुए लोग हैं उनको?
नहीं, बहुत बहुत बड़ा सुधार आया है, बहुत बड़ा सुधार आया है।
हाँ
आज लॉजिस्टिक के अंदर में जो किराए के अंदर में बहुत कमी आ गई और माल का आवागमन बहुत तीव्र गति से होने लग गया, लोग बाज़ारों में आना जाना अच्छा करने लग गए।
हाँ। हम्म करने लगे।
तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर तो एक बुनियादी, क्या मैंने कहता, बहुत ज़रूरत की चीज़ है।
जी जी।
जैसे आदमी के जीवन में भोजन और जल की ज़रूरत है, विकास के अंदर में बिजली, सड़क और
हाँ। हाँ।
जो व्यवस्था है,
है हम्म
कानून व्यवस्था।
कानून व्यवस्था है, उसमें सशक्त होने की ज़रूरत है।
व्यवस्था है, जरूरत है।
और इसके लिए वाजपेयी सरकार ने भी बहुत काम किया, हमारे पिछले पाँच साल नरेंद्र मोदी जी ने भी बहुत काम किया, आगे की भी बहुत सारी योजनाएँ हैं।
ठीक है। हम्म
तो मैं समझता हूँ, और जो पैसा खर्च होगा सरकार का इन कामों में, वो वो पैसा किसी न किसी रूप में आम जनता के बीच आएगा और वही पैसा जो है फिर वो मंदी जिसको आप कहते हैं ना, वो फिर मंदी का कारण नहीं बनता है, क्योंकि वो पैसा जब बाज़ारों में आएगा तो चीज़ों चीज़ें खरीदी जाएंगी, व्यापारियों का भी लाभ बढ़ता है, निर्माताओं का भी लाभ बढ़ता है।
जी। हाँ। जी। नहीं बनता है, हाँ। आया। हाँ।
बस मेरा एक ही निवेदन है कि हाँ ये कर्ज का उपभोग जो है वो बंद होना चाहिए।
जो है होना चाहिए। एक चीज और जो जैसे कहते हैं ना कि सब जगह पारिस्थितिकी संतुलन, एक बोलते हैं इको इन्वायरमेंट जो है वो बेहतर बने, तो उसके लिए एक चीज़ कहा जाता है कि जैसे इको इन्वायरमेंट कब बनता है, जब सारे पारिस्थितिकी तंत्र एक साथ अच्छे से काम करते हैं, जंगल में लोगों को, जानवर को खाना मिले, उनको खाना मिले, उस तरह से होता है। तो वैसे ही मुझे लगता है कि यहाँ पे भी चक्र अगर चलता रहेगा सही तरीके से तो आप मंदी वंदी कहीं कुछ है क्या कहने के लिए
बस बस कोई मंदी नहीं है, कोई
एकदम
फाइनल कमेंट, क्योंकि अब समय हमारे पास कम है।
कोई मंदी नहीं है।
जी बिल्कुल।
हाँ
मंदी का मुझे कहीं दूर दूर तक अभी नज़र नहीं आ रहा।
जी
जिस तरह से हमारी गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करने के लिए तैयार है, तो हम ग्लोबल मंदी भले हो लेकिन हमारे देश में हमें नहीं लगता है कि आने वाले समय में हमें मंदी देखने को मिलेगी।
हाँ। मिलेगी। तो हमारे एक्सपर्ट बता रहे थे कि इंडिया में जिस तरह से वित्त मंत्री ने कहा कि कोई भी मंदी के आसार नहीं है और देश में जो विकास की दर है वो दूसरे जो दुनिया के सबसे बड़े जो हम कह सकते हैं विकसित राष्ट्र हैं उससे हमारी अच्छी स्थिति है और हमारा जो आर्थिक स्थिति है वो काफ़ी बेहतर है और जो रिफॉर्म्स हाल के दिनों में करने का ऐलान उन्होंने किया है वित्त मंत्री ने, उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आने वाले दिनों में दिखेगा और भारत की जो आर्थिक स्थिति है वो और मजबूती के सामने देश और दुनिया के सामने देखने को मिलेगी। हमारे साथ स्टूडियो में दो खास मेहमान थे, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर अगले एपिसोड में हम किसी और मेहमान के साथ आप देश के आर्थिक हालात पर हम चर्चा करेंगे और रूबरू होंगे और जानेंगे उनके क्या व्यूज हैं जो निर्मला सीतारमन ने हम सबों के सामने रखा है।